नमस्कार, गुड मॉर्निंग एंड आप सभी का ट्रेड टॉक के पॉडकास्ट में स्वागत है। दोस्तों, मंगलवार के दिन भी हमने मार्केट में एक उतार चढ़ाव भरा सेशन देखा। मार्केट 17,000 के नीचे ओपन हुआ, लेकिन 16,800 के करीब वापस उसे काफ़ी बड़ा सपोर्ट मिला और हमेशा की तरह लगातार आठवीं बार इनफैक्ट हमने ये देखा है कि सोलह हज़ार आठ सौ के लेवल्स छूने के बाद मार्केट एक काफ़ी अच्छे रिकवरी में कन्वर्ट हुआ। अगर ब्रॉडर मार्केट की बात करें तो हमें लगता है कि मार्केट एक ओवरसोल्ड स्टेटस को दर्शा रहा है। मार्केट की जो ब्रेथ है वो काफ़ी वीक है। पुट कॉल रेशियो जो है वो तकरीबन पॉइंट एट ज़ीरो के करीब है और इंडिया विक्स जो है वो तकरीबन और ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी सिक्स के करीब है। अगर हम इन स्टैटिस्टिक्स के साथ अगर आज के मार्केट को देखते हैं तो हमें लगता है कि मार्केट में एक शॉर्ट कवरिंग बन सकती है और मार्केट अगर आप ग्लोबल मूड के साथ अगर ओपन होते हुए देखें तो हमें लगता है कि मार्केट की ओपनिंग काफ़ी अच्छी हो सकती है। वर्ल्ड मार्केट्स में अगर आप देखें तो यूएस मार्केट्स तो नीचे बंद हुए थे, लेकिन उनके अभी फ्यूचर्स ऊपर है। और अगर मेजर फैक्टर्स की बात करें तो बॉन्ड यील्ड या डॉलर इंडेक्स या क्रूड, इन सभी में अभी तक कोई बड़ा बदलाव नहीं हुआ है और इसी वजह से हमें लगता है कि मार्केट शायद हमें एक अच्छी ओपनिंग दिखा सकता है, लेकिन उसके बाद मार्केट उन लेवल्स के ऊपर सस्टेन होता है कि नहीं होता है ये देखना उतना ही ज़रूरी है। मार्केट इनफैक्ट हमें काफ़ी सरप्राइज ओपनिंग दे रहा है और कल के दिन में भी जब हम सोच रहे थे कि मार्केट सत्रह हज़ार के नीचे खुलेगा, इनफैक्ट मार्केट खुला ही सोलह हज़ार आठ सौ के करीब। वैसे ही आज हमें लगता है कि मार्केट सत्रह हज़ार दो सौ के बजाय शायद सत्रह हज़ार तीन सौ, सत्रह हज़ार तीन सौ पचास के करीब खुल सकता है और फिर वहाँ से हमें लगता है कि मार्केट में एक करेक्शन आ सकता है। हायर लेवल्स पे ओपन होने के बाद मुझे लगता नहीं है कि कोई लॉन्ग पोजीशंस के लिए हमें मार्केट को चेस करना चाहिए। In fact bullish reversal formation का इंतज़ार करें। इंट्राडे में आ, कोई ना कोई बुलिश रिवर्सल फॉर्मेशन बन सकता है और उस वक्त अगर हम पोजीशंस बनाते हैं तो आपका जो स्टॉप लॉस रहेगा वो काफ़ी नज़दीक का रहेगा, एक स्पेसिफिक स्टॉप लॉस रहेगा और उस स्टॉप लॉस के साथ आप मार्केट में काम कर सकते हैं। तो दोस्तों seventeen thousand three fifty, seventeen thousand और उसके बाद सिक्सटीन थाउजेंड एट हंड्रेड, ये तीन इंपॉर्टेंट लेवल्स के साथ हम आज मार्केट में उतरेंगे। साथ ही साथ अगर हम स्टॉक स्पेसिफिक और सेक्टर स्पेसिफिक बात करें तो हमें लगता है कि जो मेटल्स में हम तेज़ी सोच रहे थे वहाँ पे हमने कल एक कंप्लीट सेल ऑफ देखा।
और वो इम्पोर्टेंट सपोर्ट्स के नीचे बंद हुए हैं। हालांकि ट्रेंड अभी तक इंटैक्ट है, लेकिन जो मोमेंटम है अगर आप देखें तो वहाँ पे हमने थोड़ी सी गड़बड़ी देखी है, थोड़ा सेल ऑफ देखा है। और आज के दिन में इनफैक्ट वापस ये मेटल स्टॉक्स कैसे परफॉर्म करते हैं, कितना शॉर्ट कवरिंग यहाँ पे बनता है, उसी के बेसिस पे हम आगे इन सब स्टॉक्स पे ट्रेड्स ले सकते हैं। लेकिन कल के दिन में हमने वापस एक बार फाइनेंशियल्स और साथ ही साथ टेक्नोलॉजी स्टॉक्स में अच्छी तेज़ी देखी और हमें लगता है कि शायद ये सेक्टर्स आज भी परफॉर्म कर सकते हैं। दोस्तों, इसी के साथ मैं आप सभी से आज के लिए विदा लेता हूँ। Thank you very much for listening in. Have a great day to all of you.